फ्यूप अजगर्मी है स्टोन के नीचे कुछ है असली दुनिया इस तरफ है चलो एक साइन लगाए ताकि कोई खोव न जाए फाल्टु को इससा काट दे हूँ पेपर से फ्रेम करे कुछ लाइट क्ले ले यलो नाम्स साइन को पोल्स पर लगाए अब रास्ता ढूना असान होगा इंसा कार चला रही है मुझे हवा में घूमना पसंद है चलो काम करें दोस्ट कीचो क्या हो रहा है मेरा साइन हमें उसे हटाने को कहा गया था मुझे इससे ले जाने दो मैं इसे घर जाकर देख लूँगी बार्बी लैंड का एक साइन है क्या हुआ चलो स्टेटस देखे मेरी वीडियोस को चार्ट्स पसंद आए मैं ये मूवी देखने जाऊंगी और सब पता लगा लूँगी पोपकॉन बनाए कंटेनर्स को चिपकाए कैप से कवर करे कुछ ट्राइब पेस्टर एक बकेट पॉपकॉन ड्रिंक भी है एल्सा में आमी में घूम रही है बार्बी भी यहां है मुझे ये मूवी अभी देखनी होगी सिनेमा में एक लंबी लाइन लगी हुई है सब बार्बी बैनर के साथ फोटो कीश रहे है शिक्रिया बार्बी मूवी यहां तक ही पॉपकॉन भी पिंक है और ड्रिंक ठीक है देखते हैं ये किस बारे में है वो अजीब है क्या मैं यहां बैच सकती हूँ? बढ़िया खेर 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 अभी तक कुछ खास नहीं लगा ये बढ़िया था मैं अब बार्बी बनना चाहती हूँ स्वीटी मैंने चुपके से तुम्हारी विश सुन ली मेरे पास एक आइडिया है ओरिशनल वाली से कंपेर करें नाथ ले सिर्कल करें कॉर्सेट से ले लपी स्कर्ट एक ड्रेस बनाए फिटिम टाइम वाँ एक बेल्ट कलर करें एक पेटी कोड फ्लार बीट्स पिंक शूस एक जिससे लग रहे है एलसा एक डमी में बदलने में काम्याब रही तुम्हारे नए दोस यहाँ है हे रूट प्रिंसेस एलसा बार्बी बनना चाहती है हाई बढ़िया है अंदर आ जाओ दोस्तों को समझ नहीं आ रहा है लड़कियों एलसा से मिलो यह हमारी तरह बनना चाहती है तुम्हें बार्बी की तरह रहना होगा हमें केन की जरूरत है बार्बी केन के साथ डेट पर जा रही है मैं खट-कट आता हूँ किसी ने नहीं खोला ठीक है मैं इंतजार करता हूँ डूसरी स्लंबर पार्टी मुझे अभी और इंतजार करना होगा गर्ल्स एलसा को तैयार कर रही है केन इंतजार कर रहा है चलो ड्रेस बदले संदर है कितनी प्यारी है हे, क्या तुम केन हो हाई बार्बी, ये तुम्हारे लिए वो डेट पर जाते है इंटो न्यो न्यूस प्रेपर पढ़ रहा है मैं अभी आता हूँ उसका चेश्मा ले फ्रेम को फिर से पेंट करे डार्क प्लास्टिक से ग्लासस बनाए एक कपड़ा ले एक तुक्णा काटे लेगोस बनाए ब्रैंडिट स्काफ और ग्लासस स्तयार है ऐसा दूसरी बार्बी इस पर नजर रख रही है मुझे कॉक्टेल पसंद आए चलो इसे लिख लेते हैं बार्बी लहेरों से जीतना चाहती है हे बार्बी, जगा बदलते हुए एक ब्यूटी सलाओ वो मैगजीन्स पड़ रही है लेडी, क्या तुमने अपॉइंटमेंट ली है? हाँ, मैंने ली है चलो इस पुराने सेट को बदले एक प्लास्टिक पाई पेट ले एक कप और एक और हैंडल लगाए गोल्डन इंसर्ट टी प्लेट्स गोल्डन बॉर्डर प्यारा टी पॉट रखे टी पार्टी के लिए सब कुछ तयार है रूट हैंडलर बार्बी की क्रियेटर एलसा को इन्वाइट किया है उसे बार्बी के फैशन और होबिस के बारे में बहुत कुछ कहना है टेबल सेट करने के लिए मेरे पास अभी समय है गुड आफ्टरनून आ जाओ केन के साथ तुम्हारी डेट कैसी रही अच्छी रही क्या प्लान है मैं तुम्हें बार्बी की तरह चाई पीना सिखाऊंगी ये बहुत गर्म है और अब ये पूरी तरह से जम गई है मैं ये पहली बार देख रही हूँ मज़ेदार है फिर कोई टी पार्टी रही है चलो बात दे करें मेटीरियल्स चुने अम्प्रेला को जोड़े सन लाउंजर के साथ में लगाए एक कोकोनेट कॉक्टिल अराम करने के लिए बड़िया जगा तयार है ओ, मुझे यही चाहिए था हलो, डिलिवरी कूरियर ओल अफ और्डर को डिलिवर करने आता है बस ओड़ा और छोड़ दो अब मैं यहाँ सब कुछ तर्यार कर दूँगी तो अम्प्रेला यहाँ है एक सन लाउंजर अराम करने का समय है दूप नहीं है ये मैयामी भीचिस नहीं है मैं कहाँ पर हूँ? लाली लूप अपने स्नो मैन को केन में बदलो लूप्स शांदार बेल्ड एक कोट चुने हमें बिल्कुल यही चाहिए था स्टाइलिश हलो, क्या तुम बेंडेना एक्सपर्ट हो? क्या तुम केन्स को पार्टी में डिलिवर कर सकते हो? ठीक है आखरी चीज बेंडेना है मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ केन प्लेग्राउंड में मज़े कर रहा है हाँ, यह असान था जोर से देखो, बॉल बिल्कुल सही बीट पर उचल रही है बढ़िया कर रही हो, तुम भी तुम भी केन हो मुझे नहीं पता हम सब ठीक कर देंगे शांदार ओ, कितना प्यारा है अपनी नई जिन्दगी के मसे लो, दोस ओला फैल्सा के घर जाता है मुझे खिर किसे चड़ना होगा मैं फस गया हूँ यहां कौन है, बचाओ डर्पो, यह मैं हूँ तुमने तो मुझे डरा दिया एक कलर चुने माजिक का समय है सर्कल बनाए फ्रीम को साथ में जोड़े हिंजिस स्ट्रॉव को बतले बॉंक्स को लगाए पोफेक्ट फ्रेमिंगो टिटिल्स लॉंग नेक लगाए लेक्स क्यूट वेंग्स कि पिंक मेल बॉक्स अच्छा लग रहा है चेल्सी अपनी सिस्टर के पास आती है देखो, देखो, यह बार भी है मुझे यह अच्छी लगती है मुझे माफ करना लेके मुझे अच्छी लगती है ठीक है बहें, खेर, मुझे जा रहा होगा गुडबाई, मैं फ्रोजन फिस्ट से देखोंगी अलसा कहा है मैं ढोन लोंगी लेटर का क्या होगा उमीद करती हूँ प्रिंसस को यह मिल जाए वो अकेली नहीं है एलसा को दुनिया भर से फ्रोजन फैन्स लेटर्स भेज रहे है मैं अपनी मेल चेक करती हूँ यह तो बहुत सारे लेटर्स आए है मैं पॉपुलर हो गई हूँ सब मेरे लौटने का इंतजार कर रहे है किसी और की तरह बनना मेरी गलती थी मैं जैसी भी हूँ सुन्दर हूँ स्टार फोम का एक टुप ला ले किनारों से काटे वायर को फिर से पेंट करे बटन्स लगाए माइक्रो सर्किट की डिटेल पिंक कलर से पेंट करे और एलेमेंट लगाए रिकट को काटे एक नीडिल लगाए लालीलू की वरक्शॉप म्यूजिक से गूंज रही है बार्बी की पास एक मेस्करेट बॉल है सब लोग बात और मज़े कर रही है ओ बढ़िया पार्टी है मैं बढ़िया ट्राक लगाता हूँ किसी के कोई पसंद है कुछ मसेदार वाला मैं क्या करूँ ओल अफ प्रिंसेस का पसंदिदा गाना चलाता है ये गाना मुझे किसी की याद दिला रहा है बच्चे अभी भी मुझसे प्यार करते है मैं पहले जैसी ही बनना चाहती हूँ एलसा, मैं बहुत खुश हूँ कि तुम पहले जैसी हो गई तुमने सही सोचा, लड़की एक फैमिली वेकेशन मुझे बहुत भूख लगी है बस यादा मत खाओ पागल उपस, मेरे पेट में दर्द हो रहा है मैंने तुम्हें कहा ही था बाटल को काटे एक टॉयलेट राइन्स्टोन से सजाए अराम दाएक फ्रोजन थीम वाला टॉयलेट भागो, भागो अलाफ जगोजी में मजे कर रहे हो मुझे अजीब लग रहा है क्या ये सैंड्विच की वज़े से हो सकता है मुझे क्या हो रहा है लालीलू, ये बहुत अजीब है मुझे समझ नहीं आ रहा कि मेरे साथ क्या हो रहा है एल्सा की स्किन ग्रीन हो गई है यहां तक कि उसका चेहरा भी आखों के नीचे कंसीलर ब्लॉंड हेर भी अजीब हो गई क्या चल रहा है मुझे क्या करना चाहिए आना, क्या तुमने कोई चीक सुनी सुस्टर, हमें उसे देखना चाहिए दोस्तों, मदद करो सब अपने आपको बच्चाओ रुको, क्या हुआ वह मुझे डर रहे है मेरी एल्सा, मत रो यह कैसे हुआ यह अभी हुआ हम कोई रास्ता निकाल लेंगे हम तुम्हे जरूर ठीक कर देंगे हलो, एक बकेट ले ओ, शुक्रिया किनारों को सीधा करे एक ट्यूब जोडे एरबर्ड उस्ते तो उसको भेड एल्सा एक थ्रोन पर बैठी है और बुक के पीछे छिपी हुई है सुस्टर, तमें कैसा लग रहा है? चले जाओ, मेरी और मत देखो हो नहीं, वायरस बढ़ रहा है हालाद खराब है हम अभी इसे ठीक कर लेंगे तो मेरी लिबॉर्टरी क्याप लगा ली इंस्ट्रूमेंट तयार है सबसे पहले हमें सुनते है सास लो, सास छोड़ो तो साफ है, तुम बिमार हो हमें कुछ और सीरियस चाहिए वायटमिन पोशन तयार है नर्स एक टिशू कमाल कर दिया मुझे कोल्ड हो गया है उसकी हालत और भी बिगड़ गई चलो, हॉस्पिटल चलते है एक ट्रेड हुन्डे तार को अलग करे ब्रेन लगाए सॉसेज बनाए असली की तरहा ऐसी डिश किसे पसंद होगी? लालीलू आस्पिटल में एक और वर्किंग टे सब्सक्राइबर्स, मैं नॉर्बर्ट हूँ अपनी ग्राइनी से मिलने आया हूँ सोचो, अगर मैं डॉक्टर बन गया क्या बात है? डॉक्टर, मदद करो मेरी बेहन बिमार है तुम्हें बाहर जाना होगा उसका खयार रखना चलो जाच करते हैं पस, कहा है? सब कुछ ठीक है तुम एक जॉम्बी हो, डार्लिंग क्या? तुम्हें नए सिरे से जीना सीखना होगा ब्रेन केक ट्राइ करो अजीब लग रहा है लेकिन स्वादिश्ट है वाँ, एक मज़ेदार स्नाइक हम ट्रेनिंग जारी रखते हैं ऐसे चलो एलसा, डॉक्टर मेरे साथ है यहाँ क्या हो रहा है? एर ड्राइ क्ले को गूंदे जार भरे धकन को बंद करें बर्व के टुकड़े से सजाए नया ट्रीटमेंट मेथ़ड ट्राइ करते हैं यह लड़का कौन है? वाट से बहार जाओ, धोके बास उपस, एक हफ़ते बाद मलते हैं तुम्हारे टेस्ट रेजल्ट आ गए है सब बरबाद हो गया मैं एक जॉम्बी हूँ यह सिर्फ आम जहर है तो फिर मेरा चाल और वो अवाज है बेकार की बाते छोड़ो बस वाइटमिन्स ले लो खेर ठीक है चोट के निशान चले गए और पिंपल्स भी कम हो गए है बेहन, तुम ठीक हो रही हो रेकमेंडेशन को फॉलो करना याद के तौर पर फोटो लेते हैं पेपर एरप्लेन मार्यो नई एम्बलम बरगर पैक करें घेसारा फासफूट स्नाक का समय है दोस्त लंज के लिए मैकडॉनल्स आए क्या चने शुक्रिया मैं पी करूँगा ये रहे पैसे ये लो खाने के मजे लो, लड़कियों बेहन, देखो ये क्रिस्टोफ है बसो मुझे ऐसे न देख ले मेरे पास एक आइडिया है आई होल्स काटे वाला, ब्यूटी, सच में ये काम आएगा हाई, क्रिस्टोफ ओ, डर ही गया था क्या ये मजाख है नहीं, खेर मैंने सब कुछ खराब कर दिया है परिशान मत हो, उसे प्यार हो गया मुझे पता है एक कैप थोड़ा सा पाउडर कैप को बनाए पाउडर बॉक्स को ढख दे पाउडर स्किन को ठीक कर देगा मैं श्रेक की तरह ग्रीन हूँ मैं क्या मदद करूँ इस ग्रीन स्किन से नफरत है और पिंपल्स भी मैंने मास्क, लीको, एक कपड़े सब ट्राई किया, सब बेकार था तुम्हें वाइटेमिन सॉल्यूशन से धोई शायद ये काम कर जाए सब कुछ अभी भी वैसा ही है हो, एक आंखरी बार ये लो, ये पाउडर लो अब उमीद इसी से है अभी भी नहीं छुपाओ अचानक से एक मैजिकल फेरी आई मैं तुम्हारी मदद करूँगी फ्रिंसेस, वेंट से क्या होगा तुम क्या कर रहे हो उसे ब्यूटी सालोन जाना होगा हैंडल को अलग करे तूटा हुआ क्यान नेके रिया एक सीट तयार करे इसे कपड़े से लपेटे ये एक अरामदाएक कुरसी है बाल दोने के लिए बढ़िया है कोई कस्टिमर नहीं है आना और एलसा सलाम ने पहुँची हो मेरे पुराने दोस्त उसे ट्रांसफॉर्म करें मैं सब कुछ अच्छा करूँगा चलो बालों से शिरू करते हैं बैट जाओ बालों में फोम बनाते हैं जरा देखो ब्यूटी ये भयानक है दोरबर्ट तुमने क्या किया हमें बहुत सारे ब्यूटी प्रोड़क्स चाहिए एलसा बहुत अच्छी लग रही है मैं फिर से इनसान हूँ एलसा तुम बहुत सुन्दर हो ये ये शुक्रिया चलो एलसा के कपड़े बदले ये रही आउटफिट चलो ट्रॉई करो मैं कैसी लग रही हूँ कुछ कमी है लेस लगाए बॉटम राइन्स्टोन से चमक रही है एलसा शानदार लग रही है लड़कियो मेरे पीछे आओ एलसा आगे बढ़ो चुनो हम इसके बिना काम चला सकते है तुम्हारी ड्रेस बिल्कुल नहीं जच रही मैंने कुछ निकाला ठीक है मैं बदलती हूँ वाँ शूज ने मेरा दिल तोड़ दिया तुम क्या कहती हो एह बहुत सुन्दर मैस क्या हम दोस्ती कर सकते है मैं एलसा हूँ तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा कपल एक साथ चले गए मुझे भी शूज बहुत पसंद है ये मेरी फैमिली है आना शान्ती से अपने बैट पर सो रही होती है पर जैसे ही वो अपनी आँके कोलती है कुछ अजीब होता है ओ, ये क्या हो रहा है दुनिया एकदम से बदलने लगती है और आना एकदम से गरीब हो जाती है काले अट्लेटिक फैब्रिक पर कोर्सेट की आउटलेंग बनाएं टॉप को पहनाएं और फ्लोरल डिजाइन बनाएं ये ड्रेस फटी पुरानी है स्कर्ट भी बदल जाती है जिस पर काफी छेद है वो स्पार्कली हैंडल्स पहनना चाती है पर बेचारी को बूर्स पहनने होंगे ये सही में अराम दायक है गुड मॉर्निंग बर्ड क्या तुम मेरे लिए गाना गाओगी मैं बुरा नहीं मानूँगी ओ थन बढ़ती जा रही है बढ़िया ये मुझे थन से बचाएगा पर ये ज़्यादा गरम नहीं है मेरे पास एक आइडिया है ग्रास ये मदद कर सकती है ये अच्छा लग रहा है बढ़िया ये रही आग मैं या आग सेख सकती हूँ ओ किसी ने इन सुन्दर रिबंस को जलाने की कोशिश की आज मेरी किसमत अच्छी है कि ये पूरी तरह नहीं जले कितना अच्छा दिन है अमीर एलसा बेस्ट फैब्रिक से आउटफिट बनाती है एक आकरिती काटें और एक और बनाएं हाँ स्पार्कली बेल्ट वाला डिजाइनर आउटफिट बढ़िया लग रहा है कंधों पर ट्यूल केप है चोकर से इस आउटफिट को पूरा करे आप एलसा से अपनी नजरे नहीं हटा आपाओगे कोरोनेशन पार्टी शुरू होने वाली है महमान भी यहां आ चुके है क्या तुम मेरा इंतजार कर रहे थे? मिस, चलो चले आखिरकार ये पल आ गया उसे क्राउन पहना दिया एलसा की जै हो वोडन स्क्वियर से स्लेट्स का फ्रेम बनाए होरिजॉंटल स्क्वियर्स पर वर्टिकल स्क्वियर्स लगाए हमें उन्हें पुरानी लकडी जैसा पेंट करना होगा ही ही, अब स्लेट्स ज्यादा सुरक्षित है यहां कितनी स्नो है, मैं राइट करना चाहती हूँ क्रिस्टोफ, तम सही समय पर आए हो क्या मैं ये ले सकती हूँ, मैं तुम्हें घुमाता हूँ चलो चले तुम्हें घुमाने के बारी अब मेरी है ओ, तुम भारी हो क्या तुम ये ड्राइब करोगे? ये स्लेट्स ज्यादा मस्बूथता नहीं है पर हम मज़े करने के लिए हमेशा तैयार है चलो इसे किसी और के राइट करने के लिए छोड़ देते हैं पहले मैं करूँगा प्लास्टिक डिटेल के इस्तेमाल करें कंटेनर से प्लास्टिक इंसर्ट्स हटाएं अपने पेरेंट्स की मदद ले विंडशील्ड, कंट्रोल पैनल, पहिये और डेकुरेशन से वीकल को पूरा करें फ्रोजन वर्ट से स्नौ मोबिल सजाएं इस शांदार वीकल में भेतरीन टेकनॉलोजी लगी है उप्स, छोटा सा एक्सिडेंट एलसा, क्या तुम ठीक हो? ओ, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा मुझे तुम तीन-तीन दिखाई दे रहे हो क्वीन आखे कार अपने पूरे होश में आ जाती है अब मुझे ड्राइब करने दो मुझे कोई तिककत नहीं है हाँ, चलो चले आना अपने गार्डन को देखने आई है इस साल उसकी महनत रंग लाई उसने गार्डन का ध्यान रखा और अब इतनी फसल हो गई कि वोम उठा भी नहीं पा रही तुम आजाद हो बेबी ये लोग गाजर खाओ पेड की डालियों पर क्या है ओ, बढ़िया फैब्रिक है मैं इसे लालियों के पास ले जाती हूँ फैब्रिक और डालिया हम, चलो देखे हम इनका क्या इस्तिमाल कर सकते है स्नैप और फैब्रिक प्रिंट से ढग गया जितना भी खाना था वो ये रहा खाने को बंडल के अंदर डाले और एक स्टिक पर टांगे अब अना इसे आसानी से अपने कंदे पर ले जाँ पाएगी स्टारफोर्म के टुक्रे से तीन सर्कल्स काटे लेयर्स को लाइट कले से बने फॉंडेंट से ढगे ट्रीट पर नकली स्नो छिड़के केक को चमकीले स्नोफलेक्स बीड्स और उपर सुन्दर कैरेमल क्रिस्टल लगा कर सजाए आज ओलफ का बर्डे है एलसा ने उसके लिए एक सर्प्राइज तयार किया है खेर बस कुछ कदम और अब तुम अपनी आँखे खोल सकते हो यहाँ ऐसा कुछ नहीं है जो मैंने ना देखा हो वाह मुझे यकीन नहीं हो रहा सीट पर बैठो ये दिन पूरा सर्प्राइजस से भरा है वाह कितना सुन्दर है एलसा अपने दोस्त के साथ मजाग करने की सोचती है जब केक आता है तो क्वीन अचानक उसकी गाजर वाली नाग को उसके अंदर गुसा देती है हापी बर्डे पाटी चलती रहती है लाइट क्ले कोई भी शेप ले सकती है आप बस बोलो उपर क्रीम चीज की लेयर ऐसी दो तिन लेयर्स लगाए और उपर स्नैप इस टुकरे से एपल कोर बन गया हाथी तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया मैं यहाँ तुम्हारा काफी देर से इंतजार कर रहा था हे इस बंडल के अंदर क्या है ओलो रुको मैं सब कुछ पका दूँगी फ्राइंग पेन लाओ ये तो केक की लेयर्स है पहला पैनकेक्स ज्यादा अच्छा नहीं बना है खेर मैं इसे आखे में लगा दूँगी ओह मैंने सारे पैनकेक्स जला दिये ओह अगर मैं केक नहीं बना सकती तो मैं इससे बिस्किट बना दूँगी और जले हुए किनारे काट दूँगी ओलो अब बनाने की बारी तुम्हारी है वाँ ये आइसिंग तो बहुत अच्छी है मैं इसे सुजाओं कैसे मैं एपल कोर और बेरिस इस्तेमाल कर सकती हूँ बढ़िया दोस्तों डिनर पर हाथी को ऐसा खाना पसंद नहीं है ओलो अ हाँ मैं ट्राइ करता हूँ लगता है कि बिस्किट्स ज्यादा ताजे नहीं है ओल अफ तुमने सब कुछ इतनी जल्ली खा लिया मुझे अच्छा लगा पुराने नैपकिन होल्डर से वैनिटी मिरर बनाए टुकडो को जोड़े टेबल टॉप तैयार है उसे सिल्वर से हाइलाइट करे फ्रेम पर खास स्टोन्स चमक रहे है टेबल टॉप पर परली बैंड लगा है वाह यहाँ पर कितनी सुन्दर चीज़े है मैं कुछ पहन कर देख सकता हूँ ओ मुझे लगजरी बहुत पसंद है प्रिंसस का मेक अप चलो इसे ट्राइ करके देखे मैं एक स्टाइल आइकन हूँ हाँ, शीशा जूट नहीं बोलता एलसा, ओ खेर, खेर, तुम यहाँ क्या कर रहे हो चलो तुम्हारे लुक को थोड़ा ठीक करती हूँ ओला, अब तुम पहले जैसे दिख रहे हो सही कहाँ एलसा, यह ज्यादा बहतर है तार को मोड कर रिंग बनाए फ्लार्स को कॉपर बनाए काले बैक्ग्राउंड पर टूटे शिशे के टुक्रे रखे पीछे की हिस्से को भी कॉपर से ढखे आना अपने छोटे से घर में आराम कर रही है सेलमेंडरा ब्रूनी को किसी चीट से फर्ट नहीं पड़ता वो यहाँ वहाँ कूद रहा है अरे, नहीं, ध्यान से, रिंग ओ, ये तो मुसीबत खड़ी हो गई ओ, अब मैं क्या करूँ, मुझे बहुत दुख हो रहा है माफ करना आना, देखो मुझे बैट के नीचे क्या मिला चलो इसे बदल कर देखे ठीक है, ट्राइ करते हैं ये अच्छा लग रहा है आना फिर से अपना चहरा देख सकती है